सो आज का फर्स्ट वर्ड है दरवाज़ा। दरवाजे को हम English में बोलते हैं डोर। डोर मीन्स होता है दरवाज़ा। नेक्स्ट वर्ड है जाली वाला दरवाज़ा। कुछ इस तरह का होता है जो हमें मॉस्क्यूटो से प्रोटेक्ट करके रखता है। बाय द वे इसे हम English में कहेंगे screen door. Screen door means होता है जाली वाला दरवाज़ा। नेक्स्ट है घूमने वाला दरवाज़ा। घूमने वाला दरवाज़ा इसे हम English में बोलते हैं revolving door. Revolving door means होता है घूमने वाला दरवाज़ा। नेक्स्ट है सरकने वाला दरवाज़ा। सरकने वाला दरवाज़ा कुछ इस प्रकार का होता है। इसे हम English में बोलते हैं sliding door. Sliding door means होता है सरकने वाला दरवाज़ा। नेक्स्ट है झूलता हुआ दरवाज़ा। झूलता हुआ दरवाज़ा देखने में कुछ इस प्रकार का होता है। इसे हम English में बोलते हैं swing door. Swing door means होता है झूलता हुआ दरवाज़ा। नेक्स्ट है छत दरवाज़ा। छत में जो दरवाज़ा होता है जो ऊपर की ओर खुलता है, इसे हम English में बोलते हैं trap door. Trap door means होता है छत का दरवाज़ा। नेक्स्ट है आगे का दरवाज़ा। आगे जो दरवाज़ा होता है उसे हम English में बोलते हैं front door. Front door means होता है आगे का दरवाज़ा। और पीछे के दरवाजे को हम English में बोलते हैं back door. Back door means होता है पीछे का दरवाज़ा। नेक्स्ट है सिटकनी या चटखनी। सिटकनी या चटखनी को हम English में बोलते हैं लैच। लैच मीन्स होता है सिटकनी या चटखनी। नेक्स्ट है दरवाज़ा रोकने वाला। आपने देखा होगा यह दरवाजे में नीचे की ओर लगा होता है। बाय द वे इसे हम English में बोलते हैं door stop. Door stop means होता है दरवाज़ा रोकने वाला। नेक्स्ट है दरवाज़ा खटखटाने की कुंडी। आमतौर पर बाहर की ओर दरवाजे को खटखटाने के लिए कुंडी लगी होती है। इसे हम English में बोलते हैं नोकर। नोकर या आप इसे और बोल सकते हैं डोर नोकर। नोकर या डोर नोकर मीन्स होता है दरवाज़ा खटखटाने की कुंडी। नेक्स्ट है झरोखा। झरोखा आपने देखा हो दरवाजे के पास एक छोटा सा छेद होता है जिसके थ्रू हम देखते हैं कि दरवाजे में कौन है कौन नहीं। बाय द वे इसे हम English में कहेंगे peep hole. Peep hole means होता है झरोखा। नेक्स्ट है पत्र पेटी। पत्र पेटी ये दरवाजे में बना हुआ एक होल होता है जिसमें लेटर वगैरह डाले जाते हैं। बाय द वे इसे हम English में कहते हैं letter box. Letter box means होता है पत्र पेटी।
नेक्स्ट है दरवाजे की मूठ। आपने देखा होगा दरवाजे में एक राउंड हैंडल होता है जिसे हम मूठ कहते हैं। बाय द वे इसे हम English में कहते हैं नोब। नोब अथवा आप और इसे कह सकते हैं door knob. Door knob means होता है दरवाजे की मूठ। नेक्स्ट है दरवाजे की कड़ी। कुछ इस प्रकार की होती है। इसे हम English में कहेंगे door chain. Door chain means होता है दरवाजे की कड़ी। नेक्स्ट है कब्जा। कब्जा आपने देखा होगा दरवाजे में, दरवाज़ा जिस पर लगा होता है और जहाँ से सरकता है, आगे पीछे की ओर सरकता है, उसे हम बोलते हैं कब्जा। बाय द वे इसे हम English में कहते हैं हिंज। हिंज मीन्स होता है कब्जा। नेक्स्ट है दरवाजे की बाजू। इसे हम English में बोलते हैं जैम्ब। जैम्ब मीन्स होता है दरवाजे की बाजू। नेक्स्ट है दहलीज। दहलीज या देहरी। दहलीज या देहरी को हम English में बोलते हैं थ्रेशोल्ड। नेक्स्ट है पायदान। पायदान जो दरवाजे के पास रखा होता है, जिस पर पैर पहुंचकर आप घर के अंदर जाते हैं, उसे हम English में बोलते हैं door mat. Door mat means होता है पायदान। नेक्स्ट है दरवाजे की चौखट। दरवाजे की चौखट यह एक प्रकार का फ्रेम होता है जिस पर दरवाज़ा लगा होता है। इसे हम English में कहते हैं door frame. Door frame means होता है दरवाजे की चौखट। नेक्स्ट है ताला। ताला को हम English में कहते हैं लॉक। लॉक मीन्स होता है ताला। नेक्स्ट है चाबी। चाबी को हम English में बोलते हैं की। की मीन्स होता है चाबी। नेक्स्ट है चाबियों का छल्ला। इसे आप चाबियों का गुच्छा भी कहते हैं। बाय द वे इसे हम English में बोलते हैं की रिंग। की रिंग मीन्स होता है चाबियों का छल्ला या गुच्छा। नेक्स्ट है ताले का छेद। ताले का छेद जिस पर हम चाबियां वगैरह लगाते हैं, इसे हम English में बोलते हैं की होल। की होल मीन्स होता है ताले का छेद। नेक्स्ट है चटखनी लगाना। चटखनी लगाने को हम English में बोलते हैं बोल्ट, या फिर आप इसे बोल सकते हैं लैच। बोल्ट या लैच मीन्स होता है चटखनी लगाना। नेक्स्ट है चटखनी खोलना। चटखनी खोलने को हम English में बोलते हैं अनबोल्ट। अनबोल्ट या अनलैच। अनबोल्ट या अनलैच मीन्स होता है चटखनी खोलना। नेक्स्ट है ताला लगाना। ताला लगाने को हम English में बोलते हैं लॉक। लॉक मीन्स होता है ताला लगाना। नेक्स्ट है ताला खोलना। ताला खोलने को हम English में बोलते हैं अनलॉक। अनलॉक मीन्स होता है ताला खोलना। नेक्स्ट है खटखटाना। दरवाजे को बाहर की ओर से हाथ से खटखटाने को हम English में बोलते हैं नॉक। नॉक मीन्स होता है खटखटाना।
नेक्स्ट है धम्म से बंद करना, यानी दरवाजे को जोर देकर बंद करना, इसे हम English में कहेंगे स्लैम। स्लैम मीन्स होता है धम्म से बंद करना। नेक्स्ट है तोड़ कर खोलना, दरवाजे वगैरह को तोड़ करके खोलना, इसे हम English में बोलते हैं break open. Break open means होता है तोड़ कर खोलना। लास्ट वर्ड है अधखुला, यानी दरवाजे का आधा खुला हुआ होना, इसे हम English में बोलते हैं अजार। अजार मीन्स होता है अधखुला। ये दोनों आज के क्विज है, लिख कर बताइए अपने जवाब कमेंट सेक्शन में। और जाने से पहले वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिएगा। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।